दोस्तों, अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel play edit solution में। इस चैनल पे मिलता है आपको सोल्यूशन के साथ साथ विश्वास भी। तो आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूं। दोस्तों, आपको वीडियो मिक्सिंग से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम हार्डवेयर से संबंधित हो या फिर सॉफ्टवेयर से संबंधित, आप मुझे व्हाट्सएप या कॉल करिए और सोल्यूशन लीजिए बिल्कुल फ्री।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर हमारे YouTube channel play edit solution में। और आज हमारे साथ काफ़ी सारे लोग आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये भैया जी लोग कहाँ से आए हैं, इनका नाम क्या है, क्योंकि ये भाई साहब तो हमारे काफ़ी पुराने कस्टमर हैं, हमारे पास कई बार आ चुके हैं और हमारे पास से कई बार डेटा ले भी गए हैं और कई सारे लोगों को दिलवाया भी है। लेकिन और भी जितने भी भाई यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे होंगे ये सारे लोग नए हैं। एक एक करके सभी लोगों से बात करते हैं और परिचय करने की कोशिश करते हैं और आपको जानकारी उपलब्ध कराते हैं। भैया जी इधर से स्टार्ट करिए, अपना नाम बताइए और कहाँ से आए हैं ये बताइए।
कृष्णा कुमार, घर सिकटा, जिला बेतिया हुआ।
जी, ये बेतिया के हैं और इनका नाम है कृष्णा कुमार जी। आप सर जी?
जी, उपेंद्र कुमार पटेल, हम सिकटा के रहने वाले हैं।
आप? अच्छा, ये दोनों लोग आप लोग एक ही गांव के हैं।
जी।
अच्छा, ये तो हमारे बहुत पुराने कस्टमर हैं और इनका भी एक बार परिचय हम करवा दे, बताइए सर आप।
जी, मेरा नाम है राजकुमार महतो। हम राज स्टूडियो से चलते हैं।
जी
नरकटियागंज से करीब पच्चीस किलोमीटर सुभद्रा मंदिर है, ठोरी के पास, नेपाल के पास, वहाँ के रहने वाले हैं।
ठीक ठीक जी। आप बाबू?
मेरा नाम ब्रजेश्वर कुमार है, सिकटा से।
अच्छा, और आप?
जी, हम मेरा नाम राजू शर्मा है, नरकटियागंज से है।
अच्छा, तो सिकटा और नरकटियागंज में कितनी दूरी है?
पैंतीस पैंतीस किलोमीटर।
पैंतीस किलोमीटर।
यानी कि आप लोग, जो हमको लग रहा है कि आप लोग तीन लोग वहाँ से आए हैं सिकटा से, सही है ना?
जी।
जी।
और आप लोग दो लोग नरके नरकटियागंज से, तो आप लोग इनको लेकर के आए हैं।
और सिकटा एक मतलब पाँच सौ मीटर में नेपाल है, सिकटा से बीसवा बॉर्डर
सिकटा बॉर्डर ही है नेपाल का।
एकदम बॉर्डर एरिया है।
पाँच सौ मीटर बस,
जी, पाँच सौ मीटर,
बस।
बॉर्डर है, बॉर्डर है,
कमाल है,
पाँच सौ मीटर भी नहीं, बीस मीटर बोलिए ना।
बस बॉर्डर है, इस पार नेपाल, इस पर इंडिया।
बहुत बढ़िया। मजा, जब मन करता होगा तब नेपाल में चले जाते होंगे, जब मन करता तो इंडिया में आ जाते होंगे। चलिए ठीक है, जानकारी ये देना है कि आज संडे है, संडे को हमारा काम क्लोज रहता है, लेकिन ये जो जिनका मशीन बनने वाला है इनको आज ही के दिन छुट्टी मिलने वाली थी।
तो हम लोग को पानी का
तो इन्होंने, भाई साहब ने मुझे कल फ़ोन किया, रिक्वेस्ट करा कि सर एक पीसी बनानी है और वो लोग नेपाल के हैं और मजबूरी ये है कि उनकी छुट्टी ही रहती है संडे को, यानी कि जब भी बन पाएगी तो संडे को ही बन पाएगी। तो आग्रह है कि आप कल किसी तरीके से एक पीसी हमको बिल्ड करके आपको आई फाइव इन लोगों को दे दें। मैंने कहा अगर इस तरीके की बात है भाई तो फिर करना ही पड़ेगा भाई, सामने से जब छुट्टी नहीं मिल रही है तो क्या कर सकते हैं, क्योंकि कहीं काम करते हैं। तो ऐसा कुछ था ना सर आप लोगों का?
जी जी।
कहाँ काम करते हैं आप लोग?
हाँ,
उनसे पूछिए।
जी अच्छा, तो संडे को ही बंद करने का क्या कारण?
अपना ही दुकान है वहाँ पे। जो वहाँ पे ऑनलाइन का ज़्यादा काम करते हैं हम लोग, तो जैसे ब्लॉक बंद रहता है ना, इसलिए।
अच्छा, तो संडे को क्लोज रहता है इसलिए। चलिए ठीक है, समय ज़्यादा नहीं लेंगे क्योंकि समय कम है और संडे है तो हम भी आराम करने के मूड में रहते हैं। एक डेढ़ घंटे के अंदर सारा काम करके कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। बताना चाहेंगे दोस्तों कि इन लोगों की एक मशीन बना करके देनी है कोर आई फाइव, जो कि साठ हज़ार के अंदर बनती है। आप लोगों ने बहुत सारी वीडियोज़ देखी होंगी, तो वो मशीन आज हम बना करके देने वाले हैं। और मशीन जो बनाने वाले हैं बहुत ही गजब की स्पीड निकल करके आती है, ये भी आप लोग जानते हैं, एक घंटे का रेंडर मात्र दस मिनट में। तो वो मशीन बना करके कंप्लीट और video editing का इन लोगों को काम स्टार्ट करना है। video editing का कितना नॉलेज है सर आप लोगों को?
उतना मतलब ये तो सीखने वाली चीज़ है, ज़िंदगी भर इसमें।
जी, मतलब कुछ नहीं, कुछ भी अगर एक होता है कि कुछ भी नहीं जानते, एक होता है कि हाँ जानते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं जानते हैं, तो जानते हैं, इनको काम पता है लेकिन बहुत ज़्यादा बढ़िया से नहीं पता है।
जी। जी जानते हैं। जी जानते हैं। जी।
तो इनको हम पूरी कंप्लीट ट्रेनिंग की वीडियो भी देंगे, ट्रेनिंग भी हम इनको देंगे। और मशीन बिल्ड करने के बाद पूरी कंप्लीट मशीन की स्पीड, उसकी बफरिंग, जो रेंडर की टाइमिंग वगैरह है, उसकी बिल्ड क्वालिटी, ये सारा कुछ हम आपको बताएंगे। और कंप्लीट होने के बाद मशीन जब कंप्लीट हो जाएगी तो पुनः वो हम इन सारे लोगों को फिर एक बार लाइन पर लेंगे और इन लोगों की ओपिनियन जानने की कोशिश करेंगे कि मशीन बनने के बाद मशीन की बिल्ड क्वालिटी से ये संतुष्ट हैं कि नहीं, मशीन की स्पीड से संतुष्ट हैं कि नहीं, क्योंकि ये कहीं और जा रहे थे लेकिन ये भाई साहब ने कहा कि भाई साहब आप कहीं भी जाएंगे संतुष्ट नहीं होंगे, आप ऐसा जगह चलिए जो आदमी गारंटी दे करके और सीना ठोक करके काम करता है, मशीन वहाँ बनवाइए। तो ये सारे लोगों ने मन बनाया, मेरी वीडियोस देखी, वीडियोस देखने के बाद ये लोग संतुष्ट हुए और आज मेरे ऑफिस पे पहुँचे हुए हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, कंप्लीट पीसी बिल्ड करते हैं, उसके बाद वापस कैमरे पर आकर के बाकी की जानकारी हम आपको देते हैं। दोस्तों ये है आज का मदरबोर्ड जो कि हम लगाने वाले हैं और ये मदरबोर्ड काफ़ी ज़बरदस्त मदरबोर्ड है। कोर आई फाइव में इतनी शानदार परफॉर्मेंस निकाल करके देता है ये मदरबोर्ड की पूछिए मत। कंप्लीट मैनुअल बायो सेटिंग के साथ इस मशीन को बनाने वाले हैं। और मदरबोर्ड के विषय में हम कुछ जानकारी आपको दे दें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे चार स्टिक यहाँ पे आप लगा सकते हैं रैम की। एक सौ अट्ठाईस जी बी रैम तक ये मदरबोर्ड हमारा सपोर्ट करता है। आठ आठ जी बी की दो स्टिक हम लगा करके कंप्लीट सोलह जी बी रैम लगा करके इस मशीन को हम आज बनाने वाले हैं। और यहाँ पे आप सॉकेट देख पा रहे होंगे M dot two N V M E S S D दो आप लगा सकते हैं, दोनों के लिए अलग अलग है। सी के लिए यहाँ पे हीटसिंक लगा हुआ है। नौ फेज की इसकी फुल नौ फेज की इसकी फुल डिजिटल we R M है, मॉसफेट वाली, और कई सारे फैसिलिटीज़ हैं। चार हार्ड ड्राइव भी आप लगा सकते हैं इस मदरबोर्ड के साथ। और बैक पैनल में आप यहाँ पे वाईफाई के लिए कार्ड आप देख पा रहे होंगे, फाइव जी की स्पीड आपको मिलेगी कार्ड के अंदर और यू एस बी के कई सारे ऑप्शन हैं। डिस्प्ले के लिए D P port plus H D M I दोनों आपको दिखाई दे रहा होगा। टाइप सी भी यहाँ पे है मदरबोर्ड में और यहाँ पे आर जे फोर्टी फाइव में आपको टू पॉइंट फाइव जी का नया अपडेट मिल जाएगा इस मदरबोर्ड के साथ। तो ये मदरबोर्ड काफ़ी ज़बरदस्त है, इसकी फीचर बहुत ही गजब की है। और बताना चाहेंगे आपको कि इसके साथ हम आज प्रोसेसर कौन सा लगाने वाले हैं। प्रोसेसर मैं लगाने वाला हूं आज बारह चार सौ नंबर, और ये प्रोसेसर वीडियो एडिटिंग के लिए वरदान है। बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस और चाहे कितनी भी हीट हो जाए परफॉर्मेंस नीचे नहीं गिरती। चलिए बढ़ते हैं आगे, प्रोसेसर आपको दिखाते हैं। दोस्तों यह प्रोसेसर नंबर बारह चार सौ सत्रह सौ सॉकेट पे काम करने वाला ये हमारा बहुत ही गजब का प्रोसेसर है और ये कंप्लीट सील पैक माल है। डब्बा थोड़ा सा ये डैमेज हो गया तो मतलब ये मत समझिएगा कि ये कट गया है, माल निकला हुआ ऐसा नहीं है। सील पैक माल यहाँ भी लगा हुआ है और ये थोड़ा सा पटक उटक जाता है ना माल आने में, तो ये चीज़ें हैं। बाकी सील कंप्लीट सामने है। और यहाँ पे सील कटिंग करने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि ऐसा मत समझिएगा कि जो लोग आए थे उनको यहाँ से हटा दिया गया है या कहीं भेज सके किसी कमरे में पीसी बिल्ड करके उन लोगों को दिया जाएगा या देने, ऐसा नहीं है। एक बार कैमरा पीछे लीजिए और सभी भाइयों को दिखाइए, जितने भी लोग यहाँ पे आए थे सभी लोग बैठे हैं, कुछ लोग खड़े हैं भाई हमारे और कुछ बैठे हैं और एक आध लोग शायद बाहर भी गए क्योंकि पांच लोग पांच लोग ही थे आप लोग। चलिए ठीक है, सभी लोग हैं इधर पे। आइए बढ़ते हैं आगे और कंप्लीट सील पैक आपके सामने और भैया लोगों के सामने ही यहाँ पे हम कटिंग कर लेंगे और प्रोसेसर को बाहर निकाल लेंगे।
दोस्तों प्रोसेसर हम लगा चुके हैं, अब बढ़ेंगे आगे और बात करेंगे रैम की। रैम जैसा कि हम पहले ही आपको बता चुके हैं कि लगाने वाले हैं आठ आठ जी बी की दो स्टिक और टोटल कंप्लीट सोलह जी बी रैम लगा करके हम मशीन को बनाने वाले हैं और बनाते भी हैं। कोई भी मशीन आज तक जितने भी मैंने बनाए हैं कोर आई फाइव सोलह से नीचे रैम मैं लगाता नहीं और सोलह से ऊपर भी मैं किसी को लगाने के लिए राय नहीं देता, क्योंकि मशीन और सॉफ्टवेयर जितना कंज्यूम करेगा उतना ही रैम देना ज़्यादा समझदारी है। और कोर आई सेवन के साथ बत्तीस जी बी, कोर आई फाइव के साथ सोलह जी बी, ये पर्याप्त है। बढ़ते हैं आगे, रैम निकाल करके आप लोगों को बाकी की जानकारी उपलब्ध करवाते हैं। दोस्तों रैम निकाल चुके हैं बाहर और आठ आठ जी बी की हमारी दो स्टिक है। एक एक करके हम यहाँ पे अपने मदरबोर्ड के साथ फिट कर लेंगे, इसे हम बिठा लेंगे और बिठाने के बाद लगे हाथ हम इसे लॉक कर लेंगे। चलिए हमने कर लिया लॉक। चलिए प्रोसेसर रैम क्लियर हो चुकी है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हीट सिंक, इसे हम खोल लेंगे और इसके नीचे हम लगाने वाले हैं आज अपना high speed S S D M dot two N V M E. यहाँ से इसको हम बाहर निकाल लेंगे और एस एस डी अपना क्लियर कर लेंगे। प्रोसेसर, रैम और एस एस डी हम यहाँ पे लगा चुके हैं। अब बात करेंगे इसमें लगने वाले सी पी यू कूलर की। सी पी यू कूलर हम लगाने वाले हैं बड़ा वाला एक सौ बीस एम एम का टर्बो मोटर के साथ आने वाला एक शानदार R G B C P U cooler. C P U cooler के विषय में हम आपको आगे जानकारी पूरी कंप्लीट प्रोवाइड कराते हैं, उससे पहले हम सी पी यू कूलर आपको पहले दिखाते हैं। यह है हमारा आज का सी पी यू कूलर जो कि सामने आप देख पा रहे होंगे, ये एक सौ बीस एम एम का साइज है और ये टर्बो मोटर के साथ full R G B C P U cooler है। इसका बेस वगैरह काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी शानदार है और पीछे की साइड में आप देख पा रहे होंगे ये पूरा इसका रेडिएटर, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है। चलिए बढ़ते हैं आगे और इसे कंप्लीट इंस्टॉल करते हैं अपने मदरबोर्ड पे। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि एक पैकेट मिलता है इसके साथ जिसमें कि कंप्लीट मटेरियल इसे माउंट करने के लिए, तो फटाफट इसे माउंट कर लेते हैं। बाकी मदरबोर्ड आके आपको दिखाते कि पूरा कंप्लीट माउंट होने के बाद ये कैसा दिखता है। दोस्तों सी पी यू कूलर हम लगा चुके हैं और सी पी यू कूलर लगने के बाद ये आप देख पा रहे होंगे बहुत ही शानदार आपको दिखाई दे रहा होगा। पूरी कंप्लीट मदरबोर्ड हमारी ओके है मशीन में बिल्ड होने के लिए, यानी कि कैबिनेट में लगने के लिए। और ये मशीन जो आज हम बना रहे हैं कोर आई फाइव, इस पर एक घंटे का रेंडर मात्र दस मिनट के अंदर हो जाएगा। इसमें कहीं से कोई संदेह वाली बात नहीं, बफरिंग बिल्कुल भी नहीं मिलेगी, टाइमलाइन डायरेक्ट प्ले होगा और रेंडर की स्पीड एक घंटे का मात्र दस मिनट। चलिए अब आगे आपको जानकारी दें कि आज कैबिनेट कौन सा हम लगाने वाले हैं। तो कैबिनेट हम लगा रहे हैं आज दोस्तों, यहाँ पे फ्रंट में तीन फैन लगा हुआ है और कोर आई फाइव के लिए कैबिनेट दूसरी है। लेकिन ये कैबिनेट हम आज इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि उसमें का कैबिनेट मेरे पास है भी नहीं और एक पीस बचा हुआ है तो वो थोड़ा सा डैमेज है पीछे के साइड से, तो वो कैबिनेट हम देने वाले नहीं है। तो ये आज मेरे पास स्टॉक में यही पड़ा हुआ है, ये कैबिनेट हम लगा करके दे रहे हैं। और यहाँ पे हम आपको जानकारी दे दें कि इसके पैसे थोड़े से बढ़ते हैं, ये ध्यान में रखिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि आप कमेंट करके ये कहने लग जाइए कि सर एक आदमी का आपने आई फाइव बनाया था तो वो कैबिनेट दिया था तो मुझे भी वही कैबिनेट चाहिए। तो ये कैबिनेट अगर आप लगवाएंगे तो जो इसके चार्जेस बढ़ते हैं वो आपके बढ़ेंगे, आपको देना पड़ेगा। फिलहाल ये कैबिनेट आज हम लगाने वाले हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कुछ पेच वगैरह हैं, ये हम खोल करके इंस्टॉल करेंगे। लेकिन कैबिनेट के विषय में कुछ आपको जानकारी हम दे दें। फ्रंट में तीन फैन लगा हुआ है, आगे से ग्लास है, साइड से भी यहाँ पे ट्रांसपेरेंट ग्लास है। एक सौ बीस एम एम की फैन जो है वो तीन है फ्रंट में, और पीछे भी एक सौ बीस एम एम की फैन लगी हुई है। ये भी आर जी बी फैन है, सारे फैन आर जी बी हैं। और ऊपर डस्ट फिल्टर वगैरह लगा हुआ है, ऊपर भी आप चाहें तो फैन लगवा सकते हैं, भैया जी अगर बोलेंगे तो हम लगा देंगे, वैसे लगवा लेते हैं तो वेंटिलेशन वगैरह अच्छी रहती है। काफ़ी खूबसूरत कैबिनेट है और पूरा कंप्लीट ब्लैक कलर में है, काफ़ी सुंदर लुक आने वाला है। आर जी बी भर भर के मिलेगी इस पीसी में। बढ़ते हैं आगे, कंप्लीट मटेरियल इंस्टॉल करते हैं, अपना हार्ड ड्राइव लगाते हैं, पावर सप्लाई वगैरह लगाते हैं, कंप्लीट जो हमारी टाई वायर है उसकी टाई कर लेते हैं और सब कुछ करने के बाद वापस कैमरे पे आकर के फाइनल पीसी आपको दिखाते हैं और इसकी परफॉर्मेंस बताते हैं। दोस्तों पूरी पीसी कंप्लीट बिल्ड हो चुकी है और सारे सामान लगा करके, हार्ड ड्राइव लगा करके, केबल लगा करके पूरी तरीके से हमने मशीन को कर लिया है ओके। बताना चाहेंगे कि फ्रंट में तीन फैन आपको दिखाई दे रहा होगा, आर जी बी की बहुत बढ़िया लुक इस मशीन में आने वाली है। ऊपर के साइड में भी दो फैन लगे हुए हैं, पीछे भी एक फैन लगे हुए हैं। फाइव जी की स्पीड मिलेगी, एक एंटीना इस मशीन के साथ मिल रहा है और आप वाईफाई फाइव जी के साथ चला सकते हैं। बाद बाकी पीछे की साइड में आप वायरिंग देख पा रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से वायरिंग किया गया है और हर जगह टाई मार दिया गया हुआ है। गीगाबाइट की चार सौ पचास वाट की सप्लाई है, ब्रांडेड, अस्सी प्लस ब्रॉन्ज सर्टिफाइड और यहाँ पे हार्ड ड्राइव लगी है टू टी बी की डेटा स्टोरेज के लिए। बढ़ते हैं आगे और कंप्लीट इस मशीन की मैनुअल बायो सेटिंग करते हैं और विंडोज़ वगैरह डाल करके टेम्परेचर मिला करके इस मशीन की कंप्लीट इंस्टॉलेशन करने के बाद मशीन को चेक करके वापस कैमरे पे आते हैं और आपको बताते हैं कि इस मशीन की परफॉर्मेंस क्या है और इसकी रेंडर की स्पीड प्लस बफरिंग क्या है। दोस्तों पीसी पूरी तरीके से बिल्ड करने के बाद वापस हम कैमरे पे आ चुके हैं ये बताने के लिए कि मशीन की जो परफॉर्मेंस है और इसकी आर जी बी है वो कैसी है। मशीन बिल्कुल आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल चमाचम, बिल्कुल साफ सुथरा है और मेरे बनाए हुए मशीन बिल्कुल चमाचम होते हैं। इसमें एक भी आपको एक्स्ट्रा वायर लटकता या झूलता हुआ नहीं दिखाई देगा। पार्ट्स जितने भी लगाए गए हैं सारे ब्रांडेड पार्ट्स हैं, इसमें कोई भी पार्ट लोकल या घटिया या नॉन ब्रांडेड किसी भी अदर कंपनी का नहीं है। जितने भी पार्ट्स हैं सारे ब्रांड में हैं। अगर आपको लगता है कि किसी भी तरीके का कोई भी घटिया पार्ट लगा करके इस पीसी को बनाया गया है तो आप स्वतंत्र हैं, वीडियो में कमेंट करके आप बता सकते हैं, हमें कोई ऐतराज़ नहीं है। बताना चाहेंगे दोस्तों कि मशीन के अंदर ऊपर दो फैन भैया जी ने लगवाया हुआ है, काफ़ी अच्छा लग रहा होगा। पीछे भी फैन है, बड़ा वाला सी पी यू कूलर और फ्रंट में तीन फैन। आई फाइव को इस तरीके से बिल्ड करके देता ही नहीं है जितना बढ़िया से मैं बना करके देता हूँ, कैबिनेट से लेकर के हर एक चीज़। यहाँ पे फाइव जी का एंटीना भी मिल रहा है और मशीन की परफॉर्मेंस काफ़ी गजब की और बफरिंग बिल्कुल भी नहीं है। बढ़ेंगे आगे, जिनका पीसी है सारे भाई यहीं पे बैठे हुए सभी लोगों को बुलाएंगे और दो मिनट उनसे बात करके उनकी ओपिनियन क्या है, उनको कैसा लग रहा है, ये जानकारी हम आपको उपलब्ध करवाएंगे। आइए सर सभी लोग एक बार फिर कैमरे पे आइए आइए आइए। ये हमारे सबसे पुराने कस्टमर हैं और इनके ही थ्रू बाकी, आइए बाबू आप भी आइए, ये सभी लोग आए हुए हैं यहाँ पे। आ, दो ही मिनट आप लोगों से बात करेंगे, समय ज़्यादा नहीं लेंगे क्योंकि आज संडे हम भी आराम करने के मूड में हैं।
मशीन की बिल्ड क्वालिटी कैसी है आपसे हम नहीं पूछेंगे क्योंकि आप तो बहुत पहले से, किनका है, इनका है,
जी
जी इनका।
आप बताइए सर कैसा लग रहा है, संतुष्ट है मशीन के, फिनिशिंग है मशीन में, वायरिंग वगैरह कैसा हुआ है, साफ सुथरा है मशीन, परफेक्ट है।
बहुत अच्छा है। जी एकदम। जी जी एकदम। वायरिंग बहुत अच्छा हुआ है इसमें। जी।
चलिए, मशीन की वजन आपने देखी है उठा करके कितना है? नहीं चेक किए हैं, चेक करिए एक बार, धीरे से उठा करके धीरे से रखिएगा, नीचे से हाथ लगाइए,
हाँ, चेक चेक नहीं किया। नहीं, ये तो बहुत भारी है।
है ना भारी, लगभग दस किलो के आसपास वजन रहती है इसकी।
जी जी जी।
मशीन पूरी तरीके से हमने इनको चेक करा दिया है और इन्होंने चेक भी कर लिया है। मशीन की परफॉर्मेंस कैसी है भाई साहब?
बहुत अच्छा है।
कहीं बफरिंग में कहीं कुछ प्रॉब्लम?
ना, कुछ नहीं।
कोई दिक्कत नहीं। और इनको ट्रेनिंग की वीडियो प्लस अपना डाटा हमने दे रखा हुआ है और अपना नंबर भी, नंबर तो मेरे यूट्यूब पे सभी लोगों के पास है, फिर भी इनको मैं बता दूं कि संडे हमारा नंबर बंद रहता है और कभी भी आप लोग भी सुन लीजिए कि संडे हमारा क्लोज रहता है और कभी भी आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो सोमवार से लेकर शनिवार तक आप सुबह दस बजे से लेकर रात में दस बजे तक कॉल करके बात कर सकते हैं या जानकारी ले सकते हैं।
जी।
ये मशीन मात्र साठ हज़ार रुपये की है, ऊपर वाला फैन छोड़ करके, और कैबिनेट इन्होंने दूसरा लगवाया हुआ है। अगर इस तरीके का मशीन अगर बनवा करके अपने घर तक आप मंगवाना चाहते हैं और वीडियो एडिटिंग का काम स्टार्ट करके ढेर सारा नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो आप मेरे नंबर पे व्हाट्सअप या कॉल करके बाकी की जानकारी ले सकते हैं, पूछ सकते हैं, आकर के लेके जा सकते हैं या फिर घर बैठे भी मंगवा सकते हैं। भैया जी, जितने भी लोग आपको देख रहे हैं आपके गांव से या बिहार से, उत्तर प्रदेश से, क्या कहना चाहेंगे मेरे काम के, क्योंकि आप तो पहली बार आए हैं, ये भाई साहब आ चुके हैं एक दो बार, तो क्या जानकारी आप देना चाहेंगे यहाँ के काम के बारे में या यहाँ का जो सिस्टम है, क्या आप अपने तरीके से क्या आपको दिखाई दे रहा है, क्या लगता है?
यहाँ पे जो भी काम हो रहा है एकदम साफ सुथरा हो रहा है और आंखों के सामने हो रहा है।
जी, जेन्युइन काम है, ऐसा तो नहीं ना कोई धोखाधड़ी वाला काम, चाहे सर जी ने बाहर भेज दिया और ऐसा कुछ नहीं ना था।
जी। ना, ऐसा कोई काम नहीं ना ना, ऐसा वैसा कोई बात नहीं। ना नहीं, ऐसा
भाई देखिए, आप किसी का वीडियो ही देख करके यहाँ पे आए होंगे, भाई साहब ने कहा होगा, ऐसा नहीं कि भाई ने कहा होगा तो आप चल दिए होंगे, या आपको लिंक दिए होंगे, चाहे बताए होंगे, दो चार पांच वीडियो आप देखे होंगे, आपको लगा होगा कि नहीं सर जी लग रहा अच्छे आदमी है, तब आप चले होंगे, सही है ना?
जी जी। नहीं, ऐसा कोई बात जी। जी तो ऐसा कोई बात नहीं, ये भी भैया हैं जो कहेंगे वो हम लोग करने के लिए जैसे करेंगे।
आखिर बोले चल दिए हैं, ऐसा नहीं होता है। बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन फिर भी आदमी देखता है।
जी तो वीडियो आपका पहले से भी देखे थे ना।
देखे थे कि नहीं देखे थे? देखे थे ना। चलिए, बहुत अच्छी बात है, समय ज़्यादा नहीं लेंगे। आ, इसके साथ वीडियो एडिटिंग का डेटा भी इन्होंने लिया हुआ है, उसके पैसे अलग से लगते हैं। और आप भी अगर वीडियो एडिटिंग के लिए डेटा लेना चाहते हैं तो बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन आपको डेटा मेरे पास से मिल जाएगा, आप घर बैठे भी मंगवा सकते हैं। और अगर आप वीडियो एडिटिंग में आना चाहते हैं और आपको किसी भी तरीके का कोई नॉलेज नहीं है तो उसके साथ आपको पूरी कंप्लीट ट्यूटोरियल और ट्रेनिंग की वीडियो फ्री में मिलती है, जिसको देख करके आप एक से दो दिन में एक शानदार वीडियो एडिटर बन सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हो चुके होंगे। इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल कर लीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ या फिर किसी नए पीसी बिल्ड वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी लोगों को प्यार भरा नमस्कार। जय हिंद दोस्तों।